Maa Ki Baatein, सरयूबाला देवी से वार्तालाप 28 जुलाई 1918। संध्या के बाद गई थी। आरती तब भी आरंभ नहीं हुई थी। माँ रास्ते की ओर के बरामदे में एक आसन बिछाकर बैठी जप कर रही थी। बड़ी गर्मी थी। पास जाकर प्रणाम करके बैठते ही माँ ने हवा करने के लिए पंखा मेरे हाथ में दे दिया। मैं हवा कर रही थी, उसी समय एक वयस्क विधवा ने आकर माँ को प्रणाम किया। माँ ने पूछा, किसके साथ आई? उन्होंने कहा, दरवान के साथ आई हूँ। और इसके साथ ही माँ को हवा करने के लिए मुझसे पंखा मांगा। मैंने तत्काल दे दिया। माँ बोली, रहने दो रहने दो, वही करे। उन्होंने कहा, क्यों माँ, मेरे हाथ से थोड़ा सा नहीं होगा, ये लोग तो कर ही रहे हैं। माँ इस पर मानो थोड़ी नाराज़ हुई। उन्होंने दो एक मिनट हवा करने के बाद कहा, तो फिर चलती हूँ माँ, एक बार महाराज के पास जाना होगा। माँ के चरणों में सिर लगाकर प्रणाम करते ही वे अत्यंत नाराज होकर बोली, आह, पाँव में क्यों? एक तो ऐसे ही तबीयत खराब है, यही कर कर के तो यह सब बीमारी हुई है। उनके चले जाने के बाद उन्होंने जल से अपने पाँव धो लिए। वे विधवा महिला गोलाप माँ को थोड़ा देख आने के बाद पुनः माँ से विदा लेने आई। माँ ने कहा, हाँ हाँ जाओ। इसके पूर्व मैंने कभी माँ को किसी के साथ ऐसा व्यवहार करते नहीं देखा था। बाद में माँ ने मुझसे कहा, मेरा आसन उठाकर कमरे में ले जाओ और बिस्तर को नीचे बिछा दो। माँ आकर लेटी और घुटनों पर घी की मालिश कर देने को कहा। थोड़ी देर बाद वे बोली, अब पीठ में मरीचादी तेल की मालिश कर दो। ललित बाबू की बात उठी। मैंने कहा, माँ, सुना है कि वे आप ही की कृपा से बच गए हैं। माँ, उसकी अनेक इच्छाएँ थी। उसकी जो अवस्था थी बेटी, पेट से बाल्टी भर भर कर पानी निकलता था, बिल्कुल अंतिम अवस्था में पड़ा था। तब उसने बड़े कातर स्वर में कहा, माँ, मेरी बड़ी इच्छा थी कि कामारपुकुर तथा जयराम बाटी में मंदिर और अस्पताल बनवाऊंगा, परंतु तुमने कुछ भी नहीं करने दिया। आहा, ठाकुर ने बचाया है। वहाँ यह सब करने की इच्छा उसके समान अन्य किसी भी भक्त की नहीं है। बच गया है, अब कार्य करे।
मेरे लिए उसने एक तालाब खरीद दिया है। तीस जुलाई 1918। आज अपराह्न में प्रेमानंद स्वामी ने देह त्याग किया। रात के समय मैं माँ के पास गई। माँ बोली, आई हो बेटी, बैठो। आज मेरा बाबूराम चला गया। सुबह से ही आंखों से जल पड़ रहा है। इतना कहकर वे रोने लगी। बाबूराम मेरे प्राणों की चीज था। मठ की शक्ति, भक्ति, युक्ति सब मेरे बाबूराम के रूप में गंगा तट को आलोकित करके घुमा करती थी। बाबूराम की माँ पुत्रहीन घर की लड़की थी। उसे पिता की संपत्ति मिली थी, इस कारण उसे थोड़ा अहंकार था। वह स्वयं ही कहती, हाथ में कंगन और कमर में सोने का चंद्रहार पहनकर लगता है कि दुनिया में कोई कुछ भी नहीं है। वह चार संतान छोड़ गई है, केवल एक की ही उसके रहते मृत्यु हुई थी। थोड़ी देर बाद मैंने देखा कि बीच के कमरे की दक्षिणी दीवार पर ठाकुर का जो एक बड़ा सा चित्र था, माँ उनके पांवों पर सिर रखकर करुण स्वर में कह रही हैं, ठाकुर उसे ले गए। क्या ही मर्मभेदी स्वर था उनका। हम लोगों को भी बड़ी रुलाई आने लगी। इधर गोलाप माँ बड़ी बीमार थी। उन्हें भयानक खूनी पेचिश हुआ था।